दोस्तों आज की इस वीडियो में हम किसी भी सेटअप, कस्टमाइजेशन एंड थीम के बारे में बात नहीं करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Xiaomi, Redmi and Poco smartphone में जो यहाँ पे आइकन पैक देखने को मिलता है उसमें ऐप आइकन एनिमेशन को कैसे इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके सामने कुछ इस टाइप का ऐप आइकन एनिमेशन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे काफी क्रिएटिव फीचर बताने वाला हूँ, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, कल मैंने iOS setup की फुल वीडियो अपलोड कर दी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर सकते हो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन थीम्स बताऊंगा जिनमें आपको ऐप आइकन एनिमेशन देखने को मिलेगा, बट जो थर्ड वाली थीम होगी उसमें आपको ऐप आइकन एनिमेशन नहीं मिलेगा। वो थीम आपको प्योर iOS के जो आइकन पैक देखने को मिलता है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो देखो यार, फर्स्ट नंबर की थीम को आप अप्लाई करोगे, आपके सामने कुछ इस टाइप का यहाँ पे आपके सामने आइकन पैक देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे आपके सामने जो भी सिस्टम का आइकन पैक होगा उसमें कंप्लीट यहाँ पे ऐप आइकन एनिमेशन इनेबल हो जाएगा। आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपके सामने क्रिएट होगा। गैलरी वाला आपको यहाँ पे फीचर देखने को मिलता है, तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपके सामने देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपके सामने कैमरा एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है, तो इसमें भी आपको ऐप आइकन एनिमेशन साथ ही म्यूजिक प्लेयर में भी देखने को मिलेगा। एंड जो भी आपके सामने सिस्टम का एप्लीकेशन होगा उसमें आपको ऐप आइकन एनिमेशन देखने को मिल जाएगा। एंड ये फीचर यार बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव है। एंड यहाँ पे मैंने वॉलपेपर को ऐड कर रखा है, अगर आपको डाउनलोड करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं इस ऐप आइकन एनिमेशन को आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। इसको क्रिएट करने के लिए आपको एक थीम को डाउनलोड करना पड़ेगा। कौन सी थीम है, आप थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना, तो आपको यहाँ पे ये वाला नेम सर्च करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो, थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करके आप ये नेम सर्च कर लेना एंड आपके सामने फर्स्ट नंबर पे थीम देखने को मिलेगी, तो आप इसको डाउनलोड कर लेना। अगर आप चाहो तो आइकन के लिए भी यूज कर सकते हो एंड कंप्लीट भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। साथ ही अब बात करते हैं हमारे सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो इसमें आपको जो ऐप आइकन एनिमेशन देखने को मिलेगा वो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो देखो यार, इसके ऊपर मैंने पहला ही वीडियो अपलोड कर रखी है। आपको बताया था कि आप अपने स्मार्टफोन में जो MIUI 11, 12, 13, 14 version होता है उसमें MIUI 15 के आइकन पैक को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, उसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बना रखी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर सकते हो। देखो इस थीम को आप अप्लाई करोगे, आपके सामने कुछ इस टाइप का आइकन पैक देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो एनिमेशन देखने को मिलेगा आइकन्स में वो यार बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्लीट आइकन्स में आपको एक डिफरेंट टाइप का एनिमेशन देखने को मिलता है, बट जो एनिमेशन है वो ओनली सिस्टम आइकन्स में ही शो करेगा। यहाँ पे जो अदर आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन देखने को मिलता है उनमें शो नहीं करेगा। एंड जो सिस्टम में एनिमेशन शो करेगा वो कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगा एंड काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव आपको यहाँ पे लुक देखने को मिलता है। अब हो सकता है यहाँ पे आपको जो गूगल का मैसेज एंड डायलर यूआई देखने को मिलता है उसमें आपको लोगो चेंज नहीं होगा एंड एनिमेशन तो यहाँ पे MIUI dialer में भी क्रिएट नहीं होता है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे अगर आपके सामने लोगो चेंज नहीं होता है तो आपको गूगल डायलर से ही काम चलाना पड़ेगा। एंड आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपके सामने यहाँ पे आइकन पैक देखने को मिलेगा एंड कंप्लीट यहाँ पे जो एनिमेशन है वो क्रिएट हो जाएगा। एंड जो भी आपके सामने सिस्टम का एप्लीकेशन है वो कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगा। एंड यहाँ पे भी मैंने वॉलपेपर ऐड कर रखा है। अगर आपको ये वॉलपेपर भी डाउनलोड करना है तो दोनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं इस थीम को आप कैसे डाउनलोड करोगे। तो थीम को आप डाउनलोड करने के लिए थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ये नेम सर्च करना पड़ेगा ब्लैक मैजिक के नाम से। इसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बना रखी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड कर लेना, अप्लाई कर देना, कंप्लीट भी अप्लाई कर सकते हो एंड आइकन्स के लिए भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे मैंने बताया था कि आपको थर्ड नंबर की थीम में ऐप आइकन एनिमेशन नहीं मिलेगा, बट ये थीम आपको प्योर iOS के आइकन पैक के साथ देखने को मिलेगी। आप यहाँ पे देख सकते हो कंप्लीट यहाँ पे आपके सामने सिस्टम आइकन्स एंड जो थर्ड पार्टी ऐप्स देखने को मिलता है उनमें iOS 17 का जैसा लुक देखने को मिल जाता है एंड कंप्लीट आइकन पैक आपके सामने चेंज हो जाएगा। आप देखो बात करते हैं इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो एंड इसको डाउनलोड करने के लिए आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये नेम सर्च करना पड़ेगा, एंड्रॉइड मिक्स 12.5 के नाम से आपको देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो यार यहाँ पे अगर आप थीम को टाइप करते हो एंड आपके सामने थीम शो नहीं होती है तो आप क्या करना, यहाँ पे आपको क्रिएटर का नेम देखने को मिलता है तो आप ये नेम सर्च करना, उसके बाद आपके सामने थीम ओपन हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो आप ये नेम सर्च कर सकते हो, आपके सामने ये थीम भी देखने को मिल जाती है। 12.5 मिक्स ओएस के नाम से आपको देखने को मिलेगी। इसमें भी आपको iOS 17 के जैसे आइकन पैक देखने को मिलता है एंड कुछ आइकन्स होंगे वो चेंज नहीं होंगे, बट ज़्यादातर आइकन्स आपको यहाँ पे चेंज ही देखने को मिलेंगे। तो दोनों थीम से काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव है। iOS के आपको यहाँ पे आइकन पैक देखने को मिल जाता है, तो ट्राई कर सकते हो। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।